नमस्कार विद्यार्थियों, हम कर रहे हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में उदारवाद पर तीसरा व्याख्यान। विगत व्याख्यान में हमने चर्चा की थी कि भारत में उस समय जो विभिन्न वर्ग थे, उनका कांग्रेस के प्रति क्या नज़रिया था, क्या दृष्टिकोण था, चाहे वो जमींदार वर्ग रहा हो या फिर व्यापारी वर्ग रहा हो या फिर सामान्य जनता, ये सब कांग्रेस के प्रति क्या दृष्टिकोण रखते थे। और खुद ब्रिटिश सरकार जिसकी एक सह से, जिसके सहयोग से इस दल, इस संगठन का गठन हुआ था, वो जो शुरुआत में इनका सपोर्टर था ब्रिटिश सरकार, वो 1888 तक आते आते कांग्रेस के विरुद्ध कांग, वो कांग्रेस के बारे में उसका नज़रिया बदला और वो कांग्रेस के उतना फेवर में नहीं रही। उसका कारण यह था कि कांग्रेस नेताओं ने अंग्रेजी में भाषण देना बंद कर दिया, जो उनके अधिवेशन होते थे उसमें, और हिंदी में भाषण देना प्रारंभ कर दिया ताकि जन सामान्य उनसे जुड़े। दूसरा, उन्होंने ब्रिटिश सरकार के कार्यों की आलोचना भी प्रारंभ कर दी। और तीसरा, कांग्रेस अब अपनी जो अनुनय विनय प्रार्थना पत्र देने की, शिष्टमंडल के द्वारा अंग्रेज अंग्रेज अधिकारियों से मिलने की, वो चीज़ें अब ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस का उससे विश्वास उठ रहा था। और फिर अंग्रेज़ों ने फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई। उन्होंने कुछ मुस्लिम जो नेता हैं उनका, उनको एक टूल के रूप में इस्तेमाल किया, सर सैयद अहमद खां को, और उस टूल के माध्यम से मुसलमानों को कांग्रेस से दूर रखने का प्रयास किया। जबकि कांग्रेस में मुसलमान बढ़ते भी जा रहे थे। तीसरे ही अधिवेशन में जो कांग्रेस की अध्यक्षता थी वो बदरुद्दीन तैयब जी ने की थी। लेकिन अंग्रेज़ों के प्रयास जारी रहे। 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हुआ और ये जो संस्था बनी मुस्लिम लीग, ये अंत तक कांग्रेस विरोधी रही और, और अंग्रेज़ों की समर्थक बन के रही और देश के टुकड़े हुए। ये आप सभी जानते हैं। आज हम बात करेंगे प्रमुख उदारवादी नेता जो कांग्रेस के थे, उनके विचारों के बारे में। कांग्रेस के उदारवाद के पोषक व समर्थक जो राष्ट्रीय नेता माने जाते हैं, उनमें नाम है दादा भाई नौरोजी, बदरुद्दीन तैयब जी, फिरोज शाह मेहता, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, महादेव गोविंद रानाडे और गोपाल कृष्ण गोखले। लगभग इन सभी उदारवादी नेताओं ने जो अंग्रेजी शिक्षा है वो हायर एजुकेशन उन्होंने प्राप्त की थी। उन पर पश्चिमी साहित्य व संस्कृति का गहरा प्रभाव था। वे रहन सहन, आचार विचार में पाश्चात्य दृष्टिकोण से बहुत प्रभावित थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 1902 में अहमदाबाद जो कांग्रेस का अधिवेशन था उसमें अध्यक्षीय भाषण से कहा था कि हमारे मन पश्चिम के साहित्य में डूबे हुए हैं। अंग्रेजी इतिहास के पृष्ठों में वर्णित सार्वजनिक गुणों के महान आदर्शों में हमारी आत्माओं, उन आदर्शों से हमारी आत्माओं को प्रेरणा मिली है। तो भारतीय उदारवादी पाश्चात्य साहित्य और संस्कृति से प्रभावित ही नहीं थे, अपितु वे ब्रिटिश जाति और ब्रिटिश शासन के प्रशंसक भी थे। कांग्रेस के अधिवेशन में रहीमतुल्ला सयानी ने कहा था कि अंग्रेजों से बढ़कर सचरित्र और ईमानदार जाति सूर्य के नीचे कहीं नहीं बसती। तो इस प्रकार के विचार विद्यार्थियों इन नेताओं के थे। अब हम सबसे पहले बात करते हैं दादा भाई नौरोजी, जिनकी टाइमिंग है 1825 से 1917। भारत के राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभिक नेताओं में सर्वप्रथम नाम निसंदेह दादा भाई नौरोजी का लिया जाता है। उन्होंने अपने जीवन के इकसठ वर्ष राष्ट्र सेवा में व्यतीत किए, इसलिए इन्हें सम्मानपूर्वक grand old man of India यानी कि भारत के वृद्ध पितामह के नाम से पुकारा जाता है। ये गुजरात, गुजराती थे और इन्होंने प्रारंभिक शिक्षा जैसी होती थी, फिर एल्फिंस्टन कॉलेज से 20 वर्ष की आयु में बम्बई नगर के एक जो प्रतिष्ठित जो कॉलेज था उस समय का, उसमें ये इन्होंने शिक्षा ग्रहण की। अठारह में मुंबई एसोसिएशन के संस्थापकों में आप भी एक संस्थापक थे। 1867 में आपकी प्रेरणा से लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना हुई। अठारह से पिचानवे तक आपको ब्रिटिश संसद का सदस्य रहने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ। इंग्लैंड में आपको यह सदस्यता वहाँ के उदारवादियों के सहयोग से ही प्राप्त हुई थी। ब्रिटिश संसद में निर्वाचित होने वाले आप प्रथम भारतीय थे। ब्रिटिश सांसद रहते हुए आपको रॉयल, आपने रॉयल आयोग का, रॉयल कमीशन का गठन करवाया। इसका उद्देश्य भारतीय व्यय का निरीक्षण तथा जाँच करना था। इस कमीशन को वेल्बी कमीशन भी कहा जाता है। 1901 में आपकी प्रसिद्ध पुस्तक प्रकाशित हुई, poverty and un British rule in India, जिसमें उन्होंने अंग्रेज़ों द्वारा भारत के शोषण का विस्तृत एवं तर्कपूर्ण विश्लेषण किया। एक दृष्टि से उनका यह ग्रंथ भारतीय राजनीतिक एवं सामाजिक चिंतन के आर्थिक दृष्टिकोण का महाभाष्य बन गया। बहुत उपयोगी सिद्ध हुई यह पुस्तक विद्यार्थियों। बात करते हैं हम आपके राजनीतिक विचारों की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रारंभिक नेताओं में सर्वाधिक महत्वपूर्ण नाम मैंने अभी बताया दादा भाई नौरोजी का है। वे एक महान राजनेता माने जाते थे, माने जाते हैं। प्राध्यापक के रूप में आपने अपना कैरियर प्रारंभ किया। कांग्रेस के अध्यक्ष पद तक को आपने सुशोभित किया और मैंने पहले बताया कि वो ब्रिटिश में सांसद भी रहे। इस अंतराल में आपने व्यवसायी, प्रशासक, संसद सदस्य आदि सब का अनुभव प्राप्त किया। यह तो पहले ही व्यक्त किया जा चुका है कि आप पक्के उदारवादी थे। ब्रिटिश शासन को स्वतंत्रता और प्रतिनिधि शासन की जननी समझते हुए उनकी उसके प्रति अपूर्व निष्ठा थी। उन्होंने कहा था कि ब्रिटिश शासन में भारत और इंग्लैंड दोनों के लिए असीमित रूप से भलाई है और कोई भी विचारवान भारतीय इसको हानि नहीं पहुंचाना चाहेगा। ये बात उन्होंने विद्यार्थियों दादा भाई नौरोजी ने कही थी। अपनी पुस्तक poverty and un British rule in India दादा भाई ने अपने उदारवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत प्रार्थना एवं याचिका, प्रेयर एंड पिटिशंस का मार्ग अपनाया। किंतु उनके द्वारा प्रेषित याचिकाएँ अधिकारों के लिए, न्याय के लिए, सुधारों के लिए थी, ताकि ब्रिटिश संसद यह जान सके कि भारतवासियों की अभिलाषाएँ क्या हैं और भारतीय भारतीय जनता उनके विषय में किस प्रकार सोचती है। इसी वैचारिक स्वतंत्रता व मौलिकता के कारण वे कहा करते थे कि स्वतंत्रता ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत रहने वाले प्रत्येक भारतीय को जन्मसिद्ध अधिकार के रूप में प्राप्त है। ब्रिटिश ध्वज के अंतर्गत आने वाला प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्र है। वस्तुतः स्पष्ट है कि दादा भाई नौरोजी का यह विश्वास था कि भारत की राजनीतिक सत्ता नैतिक आधार पर है। उनका कहना था कि किसी भी राजनीतिक सत्ता का आधार पार्श्विक शक्ति नहीं, बल्कि पारस्परिक विश्वास, जनविश्वास एवं नैतिकता ही होती है। उन्होंने स्पष्ट कहा कि आप शस्त्रों या क्षणिक पार्श्विक शक्ति से साम्राज्य का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन आप उसका संरक्षण केवल शाश्वत नैतिक शक्ति से ही कर सकते हैं। ब्रिटिश शासन के पास कितनी भी शक्ति क्यों ना हो, उसकी सुरक्षा व स्थायित्व वस्तुतः भारतीयों के संतोष पर निर्भर है। अतः यदि ब्रिटेन उत्तेजनापूर्ण नीति अपनाता है तो उसके साम्राज्य का विखंडन होना अनिवार्य है। विद्यार्थियों, स्पष्ट है कि दादा भाई ने राजनीतिक सत्ता के संबंध में एक शाश्वत नैतिकता पर बल दिया। दादा भाई नौरोजी की मैं एक बात उन्होंने एक और उल्लेख करना चाहूँगा कि जैसा उनकी पुस्तक से आपको जानकारी भी मिल गई होगी, आपको ध्वनित भी हुआ होगा कि उन्हें आर्थिक समस्याओं की अच्छी जानकारी थी। तभी तो उन्होंने poverty and un British rule in India एक बहुत ही बहुत ही एक अच्छी पुस्तक लिखी। उन्होंने धन निष्कासन का सिद्धांत प्रतिपादित किया, जिसको ड्रेन थ्योरी कहते हैं। उन्होंने ब्रिटिश संसद में भारत की निर्धनता और आर्थिक समस्याओं को विस्तृत रूप से प्रस्तुत किया। उन्होंने सर्वप्रथम भारतीय वित्त की समस्याओं में सांख्यिकी पद्धति का प्रयोग किया तथा भारतीय आर्थिक दुर्दशा का नग्न चित्र आंकड़ों सहित ब्रिटिश सरकार के समक्ष प्रस्तुत किया। उन्होंने बताया कि भारतीय संपत्ति का बहुत बड़ा भाग इंग्लैंड प्रवाहित हो रहा है, चाहे वो ब्रिटिश अधिकारियों की पेंशन हो, चाहे उनके उच्च वेतन और युद्ध कार्यालय की स्थापना से हो, चाहे वो इंग्लैंड के जो खर्चे हो रहे हैं भारत सरकार के द्वारा उनमें हो, या फिर ब्रिटिश व्यापारियों द्वारा लाभ के रूप में हो, ये सब उन्होंने अपनी पुस्तक में बताया। तो विद्यार्थियों, दादा भाई नौरोजी का अधिकांश जीवन राष्ट्र के उत्थान और उसकी समस्याओं पर चर्चा में व्यतीत हुआ। उनके दीर्घकालीन योगदान को संक्षेप में समेटना एक दुष्कर कार्य है। अंत में दादा भाई नौरोजी के विषय में कहना होगा कि वे जीवन पर्यंत विशुद्ध चिंतन, विशुद्ध संभाषण और विशुद्ध कार्यों के प्रतीक रहे। उन्होंने राजनीता, राजनीति को नैतिकता के आधार पर ग्रहण किया। वे एक निष्ठावान देशभक्त थे। अब विद्यार्थियों, हम बात करते हैं फिरोज शाह मेहता, जिनका समय है 1845 से 1915। फिरोज शाह मेहता का जो जन्म है बम्बई के एक संपन्न परिवार में हुआ था। उन्होंने एल्फिंस्टन कॉलेज से ग्रेजुएशन किया और पोस्ट ग्रेजुएशन पास करके वे कानून का अध्ययन करने के लिए इंग्लैंड चले गए। इंग्लैंड में वे दादा भाई नौरोजी के संपर्क में आए और उनके उदारवादी विचारों से वे प्रभावित हुए। ब्रिटिश सरकार की ओर से उन्हें न्यायिक पद पर नियुक्ति का प्रस्ताव प्रेषित किया गया, परंतु सार्वजनिक कार्यों में रुचि होने के कारण आपने इस बड़े ऑफर को ठुकरा दिया। वे बम्बई विधान परिषद तथा केंद्रीय विधान परिषद के सदस्य रहे। 1888 का मुंबई म्युनिसिपल एक्ट उनके सुझावों का ही प्रतिफल था। उन्होंने लॉर्ड लिटन द्वारा पारित प्रेस एक्ट का अत्यधिक विरोध किया।
वे नगर निगम के अध्यक्ष भी निर्वाचित हुए। अपने इस पद पर रहते हुए उन्होंने सरकारी हस्तक्षेप कभी हस्तक्षेप कभी सहन नहीं किया और निगम की स्वायत्तता को अक्षुण्ण बनाए रखा। उनके हम राजनीतिक विचारों की बात करें तो राजनीतिक क्षेत्र में फिरोज शाह मेहता की जो ख्याति है, वो इल्बर्ट मिल, बिल के माध्यम से हुई। वे अपने विचारों को अपने समाचार पत्र दी बॉम्बे क्रॉनिकल के माध्यम से, दी बॉम्बे क्रॉनिकल के माध्यम से जनता के सामने प्रस्तुत करते रहते थे। वे भाग्यवादी थे तथा ईश्वर में पूर्ण आस्था रखते थे। इसी विश्वास ने उनको भारत में अंग्रेज़ों के शासन को ईश्वरीय विधान के रूप में स्वीकार करने के लिए प्रेरित किया। उनके विचारों में उदारवाद तथा रूढ़िवाद का मिश्रण पाया जाता है। वे भारत में स्वायत्त शासन, स्वशासन अवश्य चाहते थे, पर क्रमिक रूप से। 19 मार्च 1878 को उन्होंने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट के संबंध में व्यक्त किया कि दमन का प्रयोग उच्च श्रृंखला में वृद्धि करता है, इससे अराजकता बढ़ती है। उन्होंने कहा कि यदि प्रेस की स्वतंत्रता का दमन किसी व्याप्त विरोध को दबाने हेतु किया जाता है तो वह उचित नहीं होता। इसका तात्पर्य होगा कि किसी उबलते हुए पदार्थ से भरे पात्र का ढक्कन बंद करना और परिणाम एक विस्फोट के रूप में होना। उन्होंने भारत सरकार को आगाह किया कि वह ऐसी किसी भी नीति का अनुसरण नहीं करे। वे निर्वाचन प्रणाली के समर्थक थे, इसीलिए वे संसदीय प्रणाली का समर्थन करते थे और कहते थे कि कार्यपालिका को व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होना चाहिए। उनका यह विश्वास था कि ब्रिटिश सरकार भारत को स्वशासन की स्वीकृति प्रदान कर देगी। वे भारत में अंग्रेजी शासन के परोपकारी पक्ष के समर्थक थे। दादा भाई नौरोजी की भांति वे ग्रेट ब्रिटेन के साथ भारत के राजनीतिक संबंधों पर विशेष ध्यान देते थे। वे इसे ईश्वरीय वरदान के रूप में स्वीकार करते थे। विद्यार्थियों, उनका यह भी विश्वास था कि अंग्रेजी शासन के अंतर्गत भारत पूर्ण राष्ट्रत्व को प्राप्त करेगा तथा भारत में स्वशासन की स्थापना होगी। उनकी धारणा यह भी थी कि किसी दिन वे स्वयं यानी कि अंग्रेज़ भारत की राष्ट्रीय मांगों को स्वीकार कर लेंगे। फिरोज शाह मेहता ने यद्यपि राष्ट्रवादी विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं किया, किंतु उनके राष्ट्रीय विचारों में दबी आवाज़ कभी-कभी बुलंद हो जाती थी। उन्होंने अंग्रेज़ इतिहासकारों की कई मान्यताओं का विरोध अवश्य किया, पर वे भी जेल जाने से डरते थे। वे भी राजनीति राजनीति में नैतिकता को आवश्यक समझते थे। वे स्थानीय स्वशासन की स्वायत्तता के पक्षपाती थे। वे सरकारी हस्तक्षेप के कुछ सीमा तक ही समर्थक थे। संक्षेप में कह सकते हैं कि फिरोज शाह मेहता भारतीय जनता के प्रबुद्ध एवं कुलीन पक्ष का प्रतिनिधित्व करते थे। सामान्य जनता के विचारों व भावनाओं से वे अवगत नहीं थे। विद्यार्थियों, शेष सुरेंद्रनाथ बनर्जी और गोपाल कृष्ण गोखले, ये जो दूसरे दो और राजनीतिक विचारक, उदारवादी विचारधारा के, इनका अध्ययन हम अगले व्याख्यान में करेंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।